जै मातादी भाग्य चक्र में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ प्रवेण मिस्र और हमारे साथ है पंडित शैलेंदर पांडे जी पंडी जी आपका भाग्य चक्र में बहुत बहुत स्वागत अमस्कार तो पंडी जी कारकरम शुरू करें जी तो सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की आज के पंचांग में क्या है खास कौन सी तिथी है कौन सा नच्छत्र है और पंडी जी आज राहुकाल का समय कब से कब तक रहेगा जी दिनांक आठ अक्तूबर दो हजार चौबिस दिन मंगलवार तिथी है आश्विन शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथी नक्षत्र है जेश्ठा नक्षत्र चंद्रमा व्रिष्चिक राशी में संचरन कर रहे हैं राहुकाल का समय दोपहर तीम बजे से चार बच कर तीस मिनट तक उत्तर दिशा की तरफ यात्रा करने की मना ही है लेकिन अगर यात्रा करना जरूरी है मजबूरी है तो जरासा गुड़ खाकर और भगवान का समर्ण करके यात्रा करेंगे तो मुश्किल से बचे रहेंगे तो सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी की मंगल की यह राशी है मेश राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या साउधानी बरतनी चाहिए और पंडिजी इनके लिए आज शुब रंग कौन सा है मेश राशी आज अपने स्वास्थे का ध्यान बनाए रखें पारिवारिक समस्याएं हो सकती हैं जल्द बाजी में कोई निर्ड़े न ले किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें तो दिन के मुश्किलें कम हो जाएंगी शुब रंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुब रंग आज के लिए होगा नीला अब बात ब्रश राशी की शुक्र की ये राशी है ब्रश राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और पंडीजी इनके लिए आज शुब रंग कौन सा है व्रिशब राशी स्वास्थ अच्छा होता जाएगा धन लाब के योग बन रहे हैं मानसिक चिंताएं समाप्त होंगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा शुब रंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुब रंग आज के लिए होगा पीला अब बात मिथुन राशी की बुद्ध की ये राशी है मिथुन राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या साउधानी बरतनी चाहिए और पंडिजी इनके लिए आज शुब रंग कौन सा है मिथुन राशी करियर की समस्या हल होगी उपहार सम्मान का लाब मिलेगा काम की अधिकता रहेगी खाने पीने की वस्तु का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा शुब रंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुब रंग आज के लिए होगा आसमानी अब बात करक राशी की चंद्रमा की ये राशी है करक राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या साउधानी बरतनी चाहिए और पंडिजी इनके लिए आज शुब रंग कौन सा है करक राशी धन की स्थिती में सुधार होगा पारिवारिक समस्याएं हल होगी यात्रा के योग आपके लिए बन रहे हैं किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो दिन बेहितर होगा शुब रंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहितर बना सकते हैं वो शुब रंग आज के लिए होगा सुनहरा अब बात सिंग राशी की शूरे की ये राशी है सिंग राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या साउधानी बरतनी चाहिए और पंडिजी इन के लिए आज शुब रंग कौन सा है सिंग राशी व्यर्थ की चिन्ता हो सकती है धन हानी से बचाव करें वाहन सावधानी से चलाएंगे किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें तो दिन की मुश्किलें कम हो जाएंगी शुब रंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुब रंग आज के लिए होगा नारंगी अब बात कन्या राशी की बुद्ध की ये राशी है कन्या राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या साउधानी भरतनी चाहिए और पणिजी इनके लिए आज शुबरंग कौन सा है कन्याराशी स्वास्थ में आपके सुधार होगा रुके हुए काम आपके पूरे होंगे यात्रा के योग आपके लिए बन रहे हैं किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें तो दिन की मुश्किलें कम हो जाएंगी शुबरंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुबरंग आज के लिए होगा सफे अब बात तुला राशी की शुक्र की ये राशी है तुला राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या साउधानी वरतनी चाहिए और पंडिजे इनके लिए आज शुबरंग कौन सा है तुला राशी धन लाब के योग बन रहे हैं करियर की समस्याएं हल होंगी परिवार में मंगल कार्य होंगे खाने पीने की वस्तु का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा शुबरंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुबरंग आज के लिए होगा धानी अब बात ब्रिश्चिक राशी की मंगल की ये राशी है ब्रिश्चिक राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या साउधानी बरतनी चाहिए और पंडीजे इनके लिया शुबरंग कौन सा है प्रिश्चिक राशी सेहत अच्छी रहेगी धन का लाब होगा रुके हुए काम आपके पूरे होंगे किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा शुबरंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुबरंग आज के लिए होगा क्रीम अब बात धनु राशी की ब्रहस्पति की ये राशी है धनूराशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और पणिजी इनके लिए शुबरंग कौन सा है धनूराशी सफलता के लिए धैर्य बनाए रखे परिवार में विवादों से बचाव करे वाहन सावधानी से चलाएंगे किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें तो दिन के मुश्किलें कम हो जाएंगी शुबरंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुबरंग आज के लिए होगा लाल अब बात मकर राशी की शनी की ये राशी है मकर राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या सावधानी बरत्री चाहिए और पंडीजी इनके लिए शुबरंग कौन सा है मकर राशी धन लाब के योग बन रहे हैं संपत्ति का लाब हो सकता है मानसिक चिन्ता समाप्त होगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो दिन बेहितर होगा शुबरंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहितर बना सकते हैं वो शुबरंग आज के लिए होगा हरा अब बात कुम्भ राशी की शनी की ये राशी है कुम्भ राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या सा उधानी बरतनी चाहिए और पंडिजी इनके लिए आज शुबरंग कौन सा है कुम्भ राशी स्वास्थ बेहतर होता जाएगा धन लाब के योग बन रहे हैं रुके हुए तमाम काम आपके पूरे होंगे खाने पीने की वस्तु का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा शुबरंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुबरंग आज के लिए होगा बैंगनी अब बात मीन राशी की ब्रहस्पती की ये राशी है मीन राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपको क्या साओ धानी बरतनी चाहिए और पंडिजी इनके लिए आज शुब रंग कौन सा है मीन राशी कोई शुब सूचना आपको प्राप्त होगी करियर की बाधा दूर हो जाएगी छोटी यात्रा के योग बन रहे हैं देवी को अगर पीले फूल अरपित कर दें तो आपका दिन बेहतर होगा शुबरंग जिसका प्रियोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुबरंग आज के लिए होगा हरा अब वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का पंडी जी आपने भागे चक्र में इतनी महत्यपूर्ण जानकारी दी इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद धन्यवाद